एवरीवन, आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है POLITY। POLITY का ऑलरेडी मैं परिचय क्लास ले चुका हूं, इंट्रोडक्शन क्लास ले चुका हूं, जिसमें हम सब देखे थे कि क्या-क्या पढ़ना है पहले चैप्टर में। यानी अभी जो आपका चैप्टर नंबर फर्स्ट चलेगा वो चलेगा ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, जिसको दो भागों में बांटे थे हम सब। एक तो था ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत भारत और दूसरा था ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत भारत। अगर आप पुराना वाला वीडियो नहीं देखे हैं यानी इसके पहले वाला, तो उसको पहले देख लें ताकि ये वाला वीडियो आपको समझ में आए। तो उसके अंतर्गत हम सब देखे थे कि ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत कौन-कौन से एक्ट आए और ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत कौन-कौन से एक्ट आए, ठीक है। लेकिन इस वीडियो में हम सब पढ़ेंगे कि ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत ये सामने में जो आपको सारे एक्ट दिख रहे हैं इसके बारे में विस्तृत जानकारी लेंगे। यहीं से प्रश्न पूछा जाता है, बहुत सारे प्रश्न इस वाले चैप्टर से आते हैं। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और TELEGRAM CHANNEL को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहीं पे ये सारा पीडीएफ आपको मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर तुरंत ज्वाइन करें TELEGRAM CHANNEL को। और इसके अलावा आपको टेस्ट भी अटेम्प्ट करना है, जो कि मैं डेली लेता ही हूँ। कल आएगा आपका टेस्ट का वीडियो, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अगले 45 दिन में मैं POLITY पूरा खत्म कर दूंगा, तो आप सब अच्छे ढंग से पढ़ेंगे। चलिए चौथा क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। तीन क्वेश्चन हम सब देख चुके थे इंट्रो वाले क्लास में। चौथा क्वेश्चन है 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की विशेषता का वर्णन करें, यानी अंग्रेज द्वारा बनाया गया ये पहला एक्ट था। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की निम्न विशेषता है। पहला नंबर देखिए, बंगाल के गवर्नर पद को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल पद के रूप में स्थापित किया गया। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल किस एक्ट की विशेषता के अंतर्गत आया, तो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है। तो बंगाल का गवर्नर पहले गवर्नर कहलाता था, लेकिन अब क्या कहलाने लगा, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, यानी बंगाल का गवर्नर जनरल, ठीक है। उसके बाद क्या किया गया कि बंबई और मद्रास प्रेसिडेंसी के गवर्नरों को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के नियंत्रण में रखा गया। और प्रथम गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन हुए, तो वारेन हेस्टिंग हुए। बहुत बार क्वेश्चन आया है। तो एक्चुअल में अगर हम बात करें तो अंग्रेज की तीन प्रेसिडेंसी हुआ करती थी। एक हो गया आपका बंगाल, एक हो गया मद्रास और हो गया बंबई। क्यों होता था ऐसा? क्योंकि ये आप देख सकते हैं भारत का अगर मैप ध्यान से देखें तो इस साइड है हिंद महासागर नीचे, एक साइड है बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी, और दूसरे साइड क्या है आपका अरब सागर है। तो ज्यादातर व्यापार जो अंग्रेज आए थे तो वो तो नौसेना से आए थे, यानी पानी वाले रास्ते से आए थे। इस कारण से पानी वाले रास्ते से ही वो व्यापार करते थे। तो वो तीन मुख्य रूप से केंद्र था, कौन कौन सा, कोलकाता, मद्रास यानी जिसको अब चेन्नई बोलते हैं, और बंबई जिसको अब मुंबई बोलते हैं, ठीक है। तो ये तीन था। तो ये तीनों पे हम सब पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे। तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की विशेषता में सबसे पहले हम सब समझे कि जो बंगाल है, इंपॉर्टेंट तो बंगाल है, तो बंगाल के गवर्नर पद को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कहा गया।
बंबई और मद्रास प्रेसिडेंसी का जो गवर्नर था उसको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के नियंत्रण में रखा गया। और प्रथम गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन हुए? तो वारेन हेस्टिंग हुए। उसके बाद क्या होता है इसमें? तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो कि वारेन हेस्टिंग हुए थे, इनके लिए चार सदस्यीय परिषद का प्रावधान किया गया। वो चार सदस्य आप जरूर याद कर लें, कभी-कभी हार्ड क्वेश्चन पूछता है। तो Phillips Francis, John Clavering, Monson तथा बारवेल, ठीक है, ये चारों नाम आपको याद रहना चाहिए, ये चारों पूछता है। और देखते हैं 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में क्या विशेषता आया। तो ये तीन चार फैक्ट हैं, फैक्ट बेसिस पे आपको याद करना है। बंगाल के गवर्नर पद को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कहा गया। बंबई और मद्रास के प्रेसिडेंसी को बंगाल के अंतर्गत रख दिया गया, यानी बंगाल के गवर्नर जनरल के अंतर्गत रखा गया। प्रथम गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन हो गए? तो वारेन हेस्टिंग हो गए। और इन वारेन हेस्टिंग के लिए चार सदस्यीय परिषद का प्रावधान किया गया, जो कि चारों सदस्य के आप नाम नीचे देख रहे होंगे। और देखते हैं 1773 में क्या क्या हुआ था। तो कोलकाता में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना 1774 में की गई। बहुत बार क्वेश्चन में आया है। भारत का पहला न्यायालय कहाँ पे स्थापित की गई थी? तो कोलकाता में। कौन से एक्ट के तहत? तो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। उच्चतम न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन बने थे? तो एलिजा इम्पे। नाम आप नहीं भूलेंगे, एलिजा इम्पे। इनके साथ तीन अन्य न्यायाधीश की भी नियुक्ति हुई थी, उनका भी नाम आप याद रखेंगे। एक का नाम था लिमिस्टर, दूसरे का नाम था चैम्बर्स और एक का और क्या नाम था? हाइड। ठीक है, ये तीनों नाम आपको याद लेना चाहिए। और 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में क्या क्या है? तो कंपनी के कर्मचारियों को भारत से उपहार लेने, रिश्वत लेने तथा निजी उपहार पर रोक लगा दी गई। कर्मचारियों का वेतन बढ़ाया गया जो वहां पे काम करते थे। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के कार्यकाल को चार वर्ष के लिए निश्चित कर दिया गया। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स क्या होता है? तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो है वो वहां पे क्या करता था? तो नीचे वाला आप लाइन देखिए, साफ साफ लिखा हुआ है। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को भारत में इसके राजस्व, नागरिक और सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया गया। तो 1773 का जो साल आप देख रहे हैं, रेगुलेटिंग एक्ट जो पहला आया था, ऐसा क्या घटना घटित हुआ होगा जो ऐसा हुआ? तो आपको पता है कि बक्सर का युद्ध जो हुआ था वो 1764 में हुआ था। 1765 में इलाहाबाद की संधि हुई थी। ऐसा माना जाता है कि बक्सर के युद्ध के बाद अंग्रेज जो है वो स्थापित हो गए थे। ठीक है, तो अंग्रेज जब स्थापित हुए तो अंग्रेज को शासन करना था यहाँ पे, उसके लिए विभिन्न प्रकार के एक्ट लाए गए। अगर आप POLITY पढ़ते हैं तो सब किताब में पहला चैप्टर यही दिया गया है। तो एक्ट लाने में सबसे पहला एक्ट कौन सा आया? रेगुलेटिंग एक्ट, जो भी हम सब पढ़ रहे हैं, उसके अंतर्गत ये सारे कार्य किए गए। ठीक है, तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो यहाँ पे नियुक्त किया गया था वो क्या काम करता था? तो भारत में जितना राजस्व हुआ, राजस्व मतलब क्या होता है? आय। ठीक है, जितना भी आपका ब्यौरा है पैसे से रिलेटेड, नागरिक और सैन्य मामले, सिर्फ राजस्व ही नहीं सैन्य मामले की जानकारी किसको देता था? ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया गया। मतलब हमारे देश में आकर के अंग्रेज आराम से हम सबके देश के रूल एंड रेगुलेशन को चेंज कर करके और सारा कुछ दे रहे थे जानकारी का ब्रिटिश सरकार को, और हम सब बस देख रहे थे। मतलब यही होता है, ठीक है। तो वो सब पॉलिटिकल इशू पे हम सबको नहीं जाना है। तो ये आपको याद रहना चाहिए, इससे बार बार क्वेश्चन आएंगे। ऐसा क्वेश्चन आएगा कि बताइए कि आ, पहला बार जो उच्चतम न्यायालय का गठन 1774 में हुआ था वो किस एक्ट के तहत हुआ था, तो आप क्या बोलेंगे, रेगुलेटिंग एक्ट 1773। प्रथम मुख्य न्यायाधीश आपसे पूछ लेगा तो एलिजा इम्पे। तो इस प्रकार से जब आप पढ़ते हैं तो नोट्स बनाते हैं तो आपका बहुत सारा क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। बाद में मैं टेस्ट लूंगा ही, आप सब देंगे टेस्ट और बताएंगे कि कितना मार्क्स आया। चलिए बढ़ते हैं अब दूसरे एक्ट के तहत। तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत जो भी इंपॉर्टेंट टर्म थे वो मैं आपको पढ़ा दिया। उसके बाद जो लाया गया वो लाया गया था एक संशोधन एक्ट, जिसको बोलते हैं एक्ट ऑफ सेटलमेंट 1781। ये क्यों लाया गया, इसकी क्या विशेषता थी, तो आइए जानते हैं। तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 की कमी को दूर करने के लिए संशोधन अधिनियम 1781 लाया गया, यानी एक्ट ऑफ सेटलमेंट 1781 लाया गया। अब इस अधिनियम की क्या प्रमुख विशेषताएं, क्या आपका प्रश्न आएगा, तो इसमें मुख्य रूप से पहला काम यह किया गया कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, क्योंकि बंगाल का गवर्नर जनरल अपने आप में वो अपने आप को श्रेष्ठ मानता था, सबसे अधिक शक्तिशाली मानता था, एवं उसके परिषद तथा उच्चतम न्यायालय के बीच के संबंधों एवं अधिकारों को स्पष्ट करना है। देखिए, उच्चतम न्यायालय का जो न्यायाधीश था, मुख्य न्यायाधीश, वो अपने आप को हेड समझता था और गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल अपने आप को हेड समझता था। तो दोनों में जो बहुत ज़्यादा डिफर था, दोनों में जो बहुत ज़्यादा टेंशन थी, उसको कम करने के लिए ये वाला संशोधन अधिनियम 1781 लाया गया। इसमें यह बताया गया कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को ये काम करना है और उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को ये काम करना है, तो अलग अलग काम बताया गया। सेकंड क्या है, तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल और उसकी परिषद तथा कंपनी के अधिकारों के कार्यों को उच्चतम न्यायालय के नियंत्रण से अलग किया गया। यानी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो काम करेंगे या उसका जो परिषद काम करेगा, यानी उसका जो टीम काम करेगा वो अपना अलग करेगा, उसके लिए उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश उसको नियंत्रण नहीं करेगा, तो अलग कर दिया गया। उसके बाद क्या किया गया, तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के परिषद द्वारा बनाए गए नियम को उच्चतम न्यायालय में पंजीकृत करने के लिए बाध्य नहीं होंगे। यानी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का परिषद जो भी नियम बनाएगा उसको आपको उच्चतम न्यायालय में पंजीकृत नहीं करना है, यानी उच्चतम न्यायालय में आपको ये बात नहीं है कि आप बताएंगे ही बताएंगे जाकर के। समझ में आ रहा है बात से? तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को इस एक्ट से यही समझ में आ रहा है कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो था उसकी शक्ति को और ज्यादा स्ट्रांग किया गया, मजबूत किया गया। इसके अलावा क्या किया गया, तो भारतीयों के सामाजिक एवं धार्मिक रीति रिवाज को सम्मान करने का निर्देश दिया गया। देखिए, अंग्रेज जब हमारे पास आए, मतलब हमारे देश में आए, तो वो एक बात तो प्रॉपर समझ गए थे कि इस भारत के सामाजिक और धार्मिक रीति रिवाज को छेड़छाड़ नहीं करना है, हम सबको शासन करना है। इससे जो भी राजस्व निकलता है, जो भी पैसा निकलता है, उसको लेकर के ब्रिटेन को अमीर बनाना है, यही इसका मेन उद्देश्य था। इस कारण से हम सब के बीच में ऐसा सब एक्ट लेकर आया जिसकी कोई आवश्यकता थी भी नहीं, ठीक है। अपने फायदे के लिए ये सारा एक्ट लाया गया है, लेकिन चूंकि आपका एग्जाम है, एग्जाम में फैक्ट पूछता है तो आपको ये याद करना पड़ रहा है और आपको याद करना भी चाहिए, ठीक है। देखिए POLITY की जो वीडियो है वो थोड़ी लंबी बनेगी, ये मैं मानता हूँ, और आपको पूरा देखना है तभी आप POLITY में अच्छा कर पाएंगे। इसके बाद भी इस अधिनियम की कुछ और भी विशेषताएं थी, क्या क्या? तो प्रांतीय न्यायालय का appeal governor general of Bengal परिषद के पास होगा, ना कि उच्चतम न्यायालय के पास। तो मैं आपको इस एक्ट के बारे में बता ही रहा हूं कि गवर्नर जनरल का शक्ति जो है वो बढ़ा दिया गया। देखिए प्रांतीय न्यायालय क्या होता है, जैसे कि आप प्रांत का न्यायालय हो गया, जैसे आपके जिला में न्यायालय होगा उसको क्या बोलते हैं, अधीनस्थ न्यायालय। तो अब वहां पे जो आप अपील कीजिएगा तो उसका सुनवाई उच्चतम न्यायालय में अभी होता है। डेमोक्रेटिक रूप से अगर देखें तो आपका पहला केस सिविल, सिविल कोर्ट में जाता है, यानी अधि-, अधीनस्थ न्यायालय में जाता है। उसके बाद वहां पे अगर आपको नहीं इंसाफ समझ में आता है तो आप आगे जाते हैं, उच्च न्यायालय जाते हैं और लास्ट में उच्चतम न्यायालय जाते हैं। लेकिन यहाँ उल्टा बात है, यहाँ आपका केस कौन सुनेगा तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल सुनेगा, यहाँ उच्चतम न्यायालय के पास नहीं जाएगा। कोलकाता के निवासियों के मामले को उच्चतम न्यायालय के क्षेत्राधिकार में लाया गया, मतलब सिर्फ कोलकाता का जो निवासी है उसका मामला कौन देखेगा तो उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, अब बाकी सारा मामला कौन देखेगा तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ठीक है। तो मुख्य रूप से इस विशेषता में 1773 के एक्ट को सुधारा गया और मुझे लगता है कि इस, इस वाले एक्ट में एक्चुअल में क्या किया गया तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का पावर को जो है वो इंक्रीज किया गया, मुख्य रूप से यही बात था, बढ़ाया गया। चलिए बढ़ते हैं अगले। अब देखते हैं 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट, यानी पिट्स इंडिया एक्ट 1784। इसके तहत क्या क्या विशेषताएं हैं तो इसमें कंपनी के वाणिज्यिक और राजनीतिक गतिविधि के नियंत्रण को अलग किया गया, यानी कंपनी पहले व्यापार को भी देखती थी और पॉलिटिक्स को भी देखती थी, तो दोनों को अलग किया गया। किस एक्ट के तहत तो पिट्स इंडिया एक्ट 1784। हमारे साथ ही आप याद करते जाएं, बहुत ईजी है, याद हो जाएगा, ठीक है। तो कंपनी का जो व्यापार है, कंपनी का जो पॉलिटिक्स है, दोनों को अलग किया गया। किस एक्ट के तहत तो पिट्स इंडिया एक्ट 1784। अब उसके लिए क्या किया गया तो इसमें नियंत्रण मंडल यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना की गई। बोर्ड ऑफ कंट्रोल क्या करेगा तो यह कंपनी के राजनीतिक मामले के लिए था। अब आपसे पूछेगा कि नियंत्रण मंडल यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना किस एक्ट के तहत की गई तो पिट्स इंडिया एक्ट 1784। जब मैं ये पूरा चैप्टर फिनिश करवा दूंगा आप सबका, फिर मैं टेस्ट लूंगा, लगभग 50 के आसपास क्वेश्चन रहेगा हर एक चैप्टर का, तो आप देंगे जरूर। उसके बाद आपको बहुत अच्छे से पकड़ हो जाएगा और आप अच्छे ढंग से क्वेश्चन टैकल पर कर पाएंगे एग्जाम में। अब क्या किया गया तो एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो पहले से था, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या करेगा तो यह सिर्फ वाणिज्य मामले को देखेगा, यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोल राजनीतिक मामले को देखेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वाणिज्य यानी व्यापार के मामले को देखेगा। और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के लिए कुल 6 सदस्य तय किए गए, जिसमें से 2 सदस्य जो होगा वो ब्रिटिश पार्लियामेंट का होगा, यानी कैबिनेट मिनिस्टर होगा ब्रिटेन का, और रूल कहाँ करेगा भारत में, आप देख रहे हैं, ठीक है।
और इसमें से कौन होगा? तो एक अर्थ मंत्री होगा। अर्थ मंत्री मतलब पृथ्वी का मंत्री मत समझिएगा, यह है आपका वित्त मंत्री। अर्थ मंत्री किसको बोलते हैं? तो वित्त मंत्री को बोलते थे। और एक विदेश मंत्री होगा, यानी ये दो सदस्य जो ब्रिटिश मंत्रिमंडल के होंगे उसमें एक अर्थ मंत्री होगा, वित्त मंत्री, और एक विदेश मंत्री होगा। तो आपसे पूछेगा कि पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी की क्या विशेषता था? तो इसमें कंपनी का वाणिज्य और राजनीतिक गतिविधि को अलग किया गया, नियंत्रण मंडल यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोल का स्थापना किया गया। ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल क्या करेगा? तो कंपनी के राजनीतिक मामले को देखेगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या करेगा? तो ये कंपनी के वाणिज्यिक यानी व्यापार मामले को देखेगा। तो पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी की यही सब विशेषता थी। चलिए, वीडियो बहुत लंबी हो रही है तो हम सब अब जल्दी मिलते हैं दूसरे क्लास में। वीडियो अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और एक लाइक कर लेंगे। इसका प्लेलिस्ट मैं बना दिया हूँ POLITY प्रश्न और उत्तर आधारित, आप जरूर जाकर उस प्लेलिस्ट को फॉलो करेंगे, वहीं पे मैं सारा वीडियो सीरियल वाइज अपलोड कर दूंगा। और दूसरी बात यह है कि इसका जो पीडीएफ है वो हमारे TELEGRAM CHANNEL पे अवेलेबल होगा, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन जरूर कर लें। वहाँ पे मैं बहुत सारा चीज़ बताते रहता हूँ और इसके अलावा पीडीएफ भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, ठीक है। तो मैं वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं बनाता हूँ, वैसे तो मैं सारा एक्ट अभी ही बता दूँ, लगभग हो जाएगा तीस से चालीस मिनट का क्लास, लेकिन इतना बड़ा क्लास आपको बोर कर देगा, इसलिए आप आराम आराम से पढ़ें, ठीक है। अच्छे ढंग से पढ़ेंगे हम सब POLITY और पैंतालीस से पचास दिन में सारा POLITY खत्म कर देंगे Bihar SSC के एग्जाम के पहले, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। और ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, चूंकि मैं फेस टू फेस नहीं पढ़ा रहा हूँ, आपको डायरेक्ट ऐसे ही पढ़ा रहा हूँ, तो ये सारा काट छांट के बनाया गया है। हर एक क्वेश्चन आपको इसमें कुछ भी शॉर्ट नोट्स नहीं तैयार करना, ये पूरा याद हो जाना चाहिए, अब इससे शॉर्ट्स नहीं हो सकता है, ठीक है। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much, bye bye, take care and God bless you to all.